स्तन कैंसर दुनिया भर में महिलाओं में कैंसर से होने वाली मौतों का प्रमुख कारण है। हर साल अक्टूबर महीने में दुनिया भर में स्तन कैंसर जागरूकता माह के रूप में मनाया जाता है। यह स्तन कैंसर का जल्द पता लगाने के महत्व के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। इस वर्ष की theme R I S E rally in screening everyone है। ऐसी जानकारी आयोजित पत्र परिषद में डॉ.सुशील मानधनिया द्वारा दी गई है। यह बताया गया है कि भारत में 22 में से एक महिला की अपने जीवन काल में स्तन कैंसर से पीड़ित होने की संभावना है, जबकि अमेरिका में यह आंकड़ा निश्चित रूप से अधिक है। आठ में से एक महिला को अपने जीवन काल में स्तन कैंसर होने की संभावना है। दुनिया भर में स्तन कैंसर की घटना 23 लाख कैंसर के सभी मामलों का 11.7 प्रतिशत प्रति वर्ष पाँच लाख इक्कीस हजार मौतों के साथ है। महिलाओं में यह सबसे आम प्रकार का कैंसर है। भारत में हमें एक लाख अठहत्तर हजार तीन सौ इकसठ नए स्तन कैंसर के मामले कैंसर के सभी मामलों का तेरह दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति वर्ष नब्बे हजार की मृत्यु दर के साथ मिले। पिछले 26 वर्षों में भारत में स्तन कैंसर की घटनाओं में उनचालीस दशमलव एक प्रतिशत की वृद्धि हुई है। भारत में स्तन कैंसर ग्रामीण की तुलना में शहरी आबादी में अधिक है, लेकिन पश्चिमी दुनिया की तुलना में भारत में देखी जाने वाली खतरनाक प्रवृत्तियां अधिक महत्वपूर्ण है, ऐसा भी डॉ.सुशील मानधनिया द्वारा बताया गया।
देखिए, अक्टूबर महीना ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस मंथ के रूप में मनाया जाता है। दो साल से कोविड के कारण हम ये नहीं कर पाए थे, जो कि हम पिछले सोलह साल से कर रहे हैं। तो हमारा उद्देश्य ये था कि ब्रेस्ट कैंसर में जो मरीज बढ़ रहे हैं, उसके बारे में जो मिथ्या है, तो इसके बारे में हम जन जागरूकता लाए। और जो कैंसर के मरीज में जो प्रॉब्लम्स है, जैसे कि लिम्फेडिमा, सूजन थी हाथों में, उसके लिए फिर हमने आज बॉम्बे से एक्सपर्ट्स भी बुलाए ताकि उसका भी मार्गदर्शक हो सके। तो हमको एक एक समस्या को हम पकड़ रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि उसका साइंटिफिक हम उसको एक एजुकेशन दे सके सोसाइटी को। इसके बारे में एक ऐसा है ना कि ब्रेस्ट कैंसर के हमको प्रिकॉशन में दो चीज़ें, अगर घर में कुछ फैमिली हिस्ट्री है तो उस, उन्होंने ध्यान रखना चाहिए कि भाई हमारे रिस्क बढ़ जाती है। पर बाकी भी ये देखना है कि भाई अगर स्तन में गांठ है या निपल में खून निकल रहा है, निपल अंदर जा रही है, बगल में गांठ है, तो ऐसे वक्त में हम इसको अर्ली डायग्नोसिस जरूरी करना चाहिए। और अगर प्रिवेंशन के लिए हमें सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है कि भाई गाइडलाइंस बोल रही है कि भाई मैमोग्राफी करिए, सोनो मैमो करिए, तो हमको लगता है कि चालीस साल के बाद में सोनो मैमोग्राफी होना चाहिए, एक साल में एक बार तो भी। एक बार होने के बाद में अगर वो नॉर्मल है तो तीन तीन साल में हो, ताकि हम इसको प्रिवेंशन की तरफ जा सके या अर्ली डायग्नोसिस की तरफ जा सके। नहीं, कैंसर का टेस्ट ज़रूरी नहीं है, पर हमको एक हेल्थ चेकअप करना चाहिए जिसके में कैंसर के टेस्ट भी आ जाती है। तो अब जैसे फीमेल है तो फीमेल में जनरली तीन साल में एक बार मैमोग्राफी हो, एक बार सर्वाइकल स्मीयर का जांच हो, जाकि सर्वाइकल साइटोलॉजी बोलते हैं जिसको, और बाकी भी जो एक्सरे चेस्ट, यूएसजी एब्डोमेन।
और एक ब्लड के कुछ मार्कर्स होते हैं। अगर इतना भी हम कर सके तो हम एक बेसिक रिस्क को हम निकाल सकते हैं इसमें बाहर। हाँ देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली हम अभी भी जो काफ़ी समय हो गया ना ब्रेस्ट ट्रांसप्लांट को करते करते पंद्रह बीस साल हो गए, तो हमारे पास बहुत लंबा डेटा आ गया अभी। तो इसमें देखा गया कि जिनमें भी सिलिकॉन ट्रांसप्लांट हुए थे उनमें लिम्फोमा, एक प्रकार का लिम्फ का कैंसर, वो बहुत बढ़ गया था। तो अब वैसे लोगों को बहुत ध्यान रखना पड़ेगा कि भाई जिसको सिलिकॉन ट्रांसप्लांट हो रखे उसमें रिस्क ऑफ लिम्फोमा बढ़ जाता है।
इस दौरान मानधनिया ने कहा कि स्तन कैंसर तब होता है जब स्तन में सामान्य कोशिकाएँ बदल जाती हैं और नियंत्रण से बाहर हो जाती हैं। पुरुषों की तुलना में महिलाओं में स्तन कैंसर बहुत अधिक आम है, लेकिन पुरुषों को यह बीमारी हो सकती है। कुछ जोखिम वाले कारकों वाली महिलाओं में स्तन कैंसर विकसित होने की संभावना दूसरों की तुलना में अधिक होती है। एक जोखिम कारक एक ऐसी चीज है जो बीमारी होने की संभावना को बढ़ा सकती है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news nagpur.